Hello friend, welcome to my YouTube channel. आज हम सीखेंगे CorelDRAW में 15 अगस्त के ऊपर कुछ क्रिएटिव। फाइल में जाके आप न्यू पेज ले सकते हो या कंट्रोल एन से भी आप न्यू पेज ले सकते हो। फिर हमें लेना है फ्री हैंड टूल और शिफ्ट के साथ इसको हम एक लाइन ड्रॉ कर देंगे। फिर हमें लेना है शेप टूल, डबल क्लिक करोगे तो यहाँ पे एक लाइन बन जाएगी जो डॉट रहेगा। फिर इस पर आप कन्वर्ट टू कर्व करोगे, जो आपने डॉट लिया है उसके ऊपर से ही वो लाइन कर्व होगी। फिर यहाँ पे सिंगल क्लिक किया हमने, कन्वर्ट टू कर्व पे गए, फिर यहाँ पे डबल क्लिक किया और देखिए यहाँ पे मैं डबल क्लिक करूँगा तो वहाँ से वो देखो डॉट रिमूव हो गया। तो हमें ये ध्यान रखना है, अगर हमें डॉट को रिमूव करना हो तो अगर आप डबल क्लिक करोगे उसी डॉट पे ही तो वहाँ से वो रिमूव हो, रिमूव हो जाएगा। फिर ऊपर से हम लाइन ले लेंगे एक लाइन हम गाइस इसलिए ले रहे हैं कि हमें पता रहे कि जो भी हम क्रिएटिव बना रहे हैं या ड्रॉ कर रहे हैं वो हमारे सबका साइज सेम होना चाहिए। इसको हल्का से ले जाएंगे और इसको ऊपर की ओर ले जाएंगे लाइन से टच करने के लिए। इसको भी ऊपर ले जाएंगे, इसे लाइन से टच रहे। इसको भी हम लाइन से टच करेंगे। देखिए डबल क्लिक करते वहाँ से वो रिमूव हो जाता है, तो हमें सिंगल ही क्लिक करना है। फिर जो हमने लाइन लिया तो उसको यहाँ से हम डिलीट कर देंगे। अब इसी लाइन को हमें कॉपी पेस्ट करना है, तो आप एडिट में जाके इसको कॉपी एंड पेस्ट कर सकते हो या आप control C and control V से भी आप इसको कॉपी एंड पेस्ट कर सकते हो। अब इसी लाइन को मुझे रिपीट करना हो, कॉपी पेस्ट नहीं करना है तो माउस से इसको नीचे को ड्रॉ करेंगे और राइट क्लिक कर देंगे, जिससे ये कॉपी हो गया, और कंट्रोल are से इसको हम रिपीट कर देंगे। फिर हमें लेना है free hand tool. Free hand tool हमें लाइन टू लाइन टच नहीं करना है, लाइन से थोड़ा आउट रखेंगे। फिर इसको हम कॉपी एंड पेस्ट कर लेंगे control C and control V से, और इसको हम यहाँ से मिरर साइड में इसको कन्वर्ट कर देंगे। फिर यहाँ से लेंगे हम स्मार्ट फिल टूल और इस सब पे क्लिक कर देंगे। फिर जो भी हमने लाइन ड्रॉ की थी उसको हम यहाँ से हम डिलीट कर देंगे।
अब इसमें हमें गाइस कलर फिल करना है, तो इसमें हम कलर फिल करेंगे, ऊपर ऑरेंज, बीच में वाइट एंड नीचे में ग्रीन, और इसके आउटलाइन को रिमूव कर देंगे। आउटलाइन रिमूव कैसे करते हैं, क्रॉस पर जाके आप राइट क्लिक करोगे तो आउटलाइन रिमूव हो जाएगा। फिर हमें लेना है टेक्स्ट टूल, यहाँ पे हम टेक्स्ट टाइप करेंगे। जो भी आपको टेक्स्ट का डिज़ाइन फॉन्ट यूज़ करना हो वो आप यूज़ कर सकते हो, यहाँ यहाँ से आप चेंज भी कर सकते हो। पर गाइस जितना ध्यान रखना, जितना सिंपल फॉन्ट लोगे उतना देखने में हमारा डिज़ाइन अच्छा लगेगा देखने में। और शिफ्ट के साथ इसका हम साइज़ को थोड़ा सा ज़्यादा कर देंगे। अब इसकी हाइट थोड़ी ज़्यादा करनी है तो शिफ्ट के साथ ही हम हाइट को, को थोड़ी ज़्यादा करेंगे। फिर जाएंगे इसको अरेंज में आकर आप ब्रेक कर सकते हो या कंट्रोल के से भी इसको आप ब्रेक कर सकते हो। कर्व करना हो तो आप कंट्रोल क्यू से भी इसको आप कर्व कर सकते हो। फिर सबको सिलेक्ट करना है और इसको पेज अप करना है। तो पेज अप करेंगे, आप यहाँ जाके राइट क्लिक करके भी कर सकते हो, ऑर्डर में जाके, या आप शिफ्ट पेज अप करोगे तो वहाँ से भी आपका ये पेज अप हो जाएगा। फिर हमें लेना है स्मार्ट फिल टूल, जिस जिस क्रिएटिव पर हमें काम करना है हम उसको यहाँ से फिल कर लेंगे। एन का छूट गया, इस पर भी हम फिल कर लेंगे। फिर हम लेंगे रेक्टेंगल, और इसको हम यहाँ से हम कट कर लेंगे। एडिट में जाके कंट्रोल एक्स से भी उसको आप कट कर सकते हो। फिर हम नीचे वाला जो ऑब्जेक्ट था जो पहले हमने टाइप किया था उसको हम पेज अप कर लेंगे शिफ्ट के साथ, और इसको हम दोनों को सिलेक्ट करके ट्रिम कर देंगे। फिर दोनों को सिलेक्ट करेंगे, यहाँ से इसको हम वेट कर देंगे, जिससे सिंगल ऑब्जेक्ट बन जाएगा ये। फिर हम लेंगे रेक्टेंगल, इस पर भी हम सेम करेंगे, इसको हम कट कर लेंगे। कंट्रोल एक्स से भी आप कट कर सकते हो या फिर एडिट में जाके इसको आप कट कर सकते हो। फिर इसको हम पेज अप कर लेंगे, फिर दोनों को सिलेक्ट करके यहाँ से हम इसको ट्रिम कर देंगे। और जो हमने कट किया था उसको यहाँ पे हम कॉपी एंड पेस्ट कर देंगे। कंट्रोल we से भी आप पेस्ट कर सकते हो। देखिए गाइस यहाँ पे एक लाइन आ रही है, देखो हमें ये ध्यान देना है, हमें किसी भी डिज़ाइन में कोई भी लाइनिंग वाइनिंग नहीं चाहिए। अगर गलती से आपको लाइनिंग आ जाती है तो इसको ठीक कैसे करें वो भी आपको बता दूंगा। पहले कई बार क्या होता है, हम कुछ ना कुछ करते रहते हैं जिससे हमारी लाइन हट जाएगी वहाँ से। तो आपको दिखाता हूँ, अगर आप जॉइंट का अप्लाई भी करोगे तो वो लाइन वहाँ से रिमूव नहीं होगा। तो इसके लिए हम उसको सिलेक्ट करेंगे सबको, और जो क्रॉस की जो आउटलाइन की जो लाइन है उसको क्रॉस पर जाकर राइट क्लिक करके उसके आउटलाइन को रिमूव कर दोगे। अब हमें ए पे करना वही काम, तो फिर लेंगे हम यहाँ से रेक्टेंगल और सेलेक्ट करेंगे, इसको यहाँ से हम कट कर लेंगे। कंट्रोल एक्स आप कट कर सकते हो, इसको पेज अप करेंगे और दोनों को सिलेक्ट करके यहाँ से हम ट्रिम कर देंगे। अब जिसको हमने कट किया था उसको आप कंट्रोल we से पेस्ट कर सकते हो। पर देखिएगा यहाँ पे देखिए कट का निशान ज़्यादा आ गया है, पर हमें दोनों बिल्कुल सेम चाहिए राउंड में, तो जो हमने रेक्टेंगल है उसको हल्का सा हम छोटा करेंगे, फिर दोनों को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ जाकर उसको हम ट्रिम कर देंगे। और जो हमने वहाँ से कट किया था उसको हम यहाँ पे कंट्रोल we से पेस्ट कर देंगे। दोनों को सिलेक्ट करके कंट्रोल जी और इसके आउटलाइन को यहाँ से हमने रिमूव कर दिया। और फिर लेंगे हम ग्रेडियंट। अब इस टेक्स्ट पे हम कलर फिल करेंगे। पहले आपको मैं दूसरा कोई कलर फिल करके दिखाता हूँ कि आप कहाँ से क्या कलर चेंज कर सकते हो। एक तो हमारे पास ये ऑप्शन जाता है कि हमें थोड़ा डार्क रखना है या लाइट रखना है। और गाइस इसमें मैं ये कलर नहीं फिल करूँगा, जो हमने तिरंगा कलर लिया है सेम मैं इसमें ही वही कलर फिल करूँगा। तो इसके लिए मैं फिर जाऊँगा ग्रेडियंट पे और यहाँ रखूँगा ऑरेंज और नीचे में ग्रीन। ग्रीन को ग्रीन को गाइस मैं थोड़ा डार्क रखूँगा। अब यहाँ पे जो भी कलर का चेंज कलर चेंज करना हो आपको, तब यहाँ से कलर आप चेंज कर सकते हो। अब जाए गाइस जहाँ पे तिरंगा का जो डिज़ाइन चल रहा है मैं वहाँ पे थोड़ा सा डार्क रखूँगा ज़्यादा, ऊपर से लाइट और नीचे से थोड़ा डार्क ग्रीन, जिससे लगे कि कुछ शैडो टाइप का वहाँ से निकल रहा है। एंड में भी सेम करना है, ऊपर ऑरेंज। पहले यहाँ से मैं कलर पिक कर लूँगा क्योंकि हमें डार्क चाहिए।
हमें ऊपर लेंगे हम ऑरेंज और नीचे हम डार्क ग्रीन, इसको भी सेम करेंगे। अब देखिए एन का वो नीचे वाला जो पार्ट था वो छूट गया, तो कोई बात नहीं, उसके लिए हम क्या करेंगे, उस पर जाके हम डार्क ग्रीन कलर फिल कर देंगे उस पर हम। फिर हमें डी पे भी सेम करना है, फिर यहाँ से हमें लेंगे ग्रेडियंट और इस पर भी सेम करना है हमें, नीचे थोड़ा डार्क और ऊपर लाइट। आई पे भी हम सेम करेंगे। और ए पे भी हम सेम करेंगे। हो गया गाइस, ऊपर से लाइट और नीचे से डार्क रखने से ये होता है कि हमें शैडो अलग से नहीं देना पड़ेगा, वो शैडो अपना आप ही वहाँ से दिख रहा है। फिर ऑल सेलेक्ट करना है और उसका आउटलाइन को हम यहाँ से हम रिमूव कर देंगे। तो गाइस देखिए इतना हमारे बनकर तैयार हो चुका है। इसको हम सिलेक्ट करके कंट्रोल जी से आप इसको ग्रुप कर सकते हो। फिर उसके बाद हमें लेना है सर्कल। सर्कल को हम कंट्रोल के साथ ड्रॉ करेंगे। अब इसी का हमें कॉपी पेस्ट करना हो तो एडिट में जाके control C and control V, या आप कीबोर्ड से भी control C and control V कर सकते हो। और शिफ्ट के साथ इसको हल्का मैंने छोटा रखा और जो मैंने कॉपी किया था उसको मैंने दोबारा पेस्ट कर लिया कंट्रोल we से, उसको छोटा रखेंगे और बिल्कुल सेंटर अलाइन रखेंगे टॉप से। और जो नीचे वाला था दोनों सर्कल, उन दोनों सर्कल को आप सिलेक्ट करके ट्रिम कर दोगे तो वो वहाँ से डिलीट हो जाएगा। फिर इसको हम कॉपी एंड पेस्ट और इसको रखेंगे हम सेंटर पे। फिर हमें लेना है यहाँ से रेक्टेंगल टूल, एक लाइन ड्रॉ करेंगे यहाँ पे, इसको हम सेंटर कर देंगे। अब इस रेक्टेंगल को हमें कर्व करना हो तो आपको मैंने पहले ही बताया था, कंट्रोल क्यू से आप इसको कर्व कर सकते हो। फिर शेप टूल लेना है और इसके शेप को हम थोड़ा सा चेंज कर देंगे। डबल क्लिक करोगे तो जहाँ से आपको लाइन मूव करना हो तो वहीं से मूव होगा वो। इसको टॉप से इन दोनों को मिला देंगे आपस में।
फिर जो सर्कल है उसको हल्का सा हम साइड में रखेंगे यहाँ पे। अब दोनों को सिलेक्ट करके वर्ड कर देंगे, फिर डबल क्लिक करेंगे, एक सर्कल आएगा छोटा सा, उसको रिमूव करेंगे और माउस के साथ राइट क्लिक करेंगे और इसको हम रिपीट कर देंगे कंट्रोल are से। फिर ऑल सेलेक्ट और इसके यहाँ से हमने वेट कर दिया। तो गाइस देखिए नीचे वाला गलत हो गया है, सर्कल हमारा आउट हो गया। ये क्यों हो गया? क्योंकि हम जब दोनों को हमने अलग किया तो इनकी जो डायरेक्शन था वो चेंज हो गया। फिर इसको हम सेंटर कर लेंगे, देखिए अब सेंटर हो गया। फिर वही करना हमें, हल्का इसको बड़े छोटा करेंगे हाइट में और डबल क्लिक करेंगे, पहले इसको छोटा कर लेते हैं यहाँ से। और सेंटर कर देंगे। अब दोनों को सिलेक्ट करेंगे, डबल क्लिक करेंगे तो फिर जो छोटा वाला राउंड था डॉट उसको लाएंगे, फिर माउस से राइट क्लिक करेंगे और कंट्रोल are से इसको हम रिपीट कर देंगे। अब गाइस देखिए बिल्कुल सही हो गया। तो फिर दोनों को सबको सिलेक्ट करके यहाँ पे हम वर्ड कर देंगे, जिससे ये सिंगल ऑब्जेक्ट बन जाएगा। आपको जो भी कलर इसमें फिल करना हो वो फिल कर सकते हो आप। इसको नीचे ले आएंगे। तो गाइस देखिए हमारे बन के तैयार हो चुका है इतना। इसको आपको छोटा करना हो तो आप शिफ्ट दबा के इसको आप छोटा कर सकते हो। फिर हमें डबल क्लिक करोगे तो एक बॉक्स बन जाएगा। जो भी आपने पेज का साइज लिया होगा वो ऑटोमेटिक उस पर आप सेट हो जाएगा वो। फिर हम यहाँ से लेंगे पेन टूल, यहाँ पे हम एक वर्ड्स तैयार करेंगे। बस हमें ये ध्यान रखना जब पेन टूल यूज़ करते हैं, अगर हमें वहाँ से लाइन रिमूव करनी हो या वहीं से हमें लाइन स्टार्ट करना हो तो अल्ट के साथ जहाँ डॉट बना होता है वहाँ पर आप क्लिक करोगे तो आपका जो सेकंड लाइन होगा वहीं से स्टार्ट होगा वो। हमें इसमें ब्लैक कर दिया। अब हमें इसको रिपीट करना है तो आप control C and control V से इसको आप रिपीट कर सकते हो। इसको ऊपर रखेंगे तो हल्का सा छोटा कर देंगे इसको। तो भाई देखिए हमारे बन के तैयार हो चुका है। इसको हम control G all select, control A से आप ऑल सेलेक्ट कर सकते हो, कंट्रोल जी से आप ग्रुप कर लोगे। तो गाइस ये बन के तैयार हो चुका है। अगर आपको वीडियो गाइस अच्छा लगा हो तो आप चैनल को subscribe and like and comment करके हमें ज़रूर बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा।